नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि दसवीं पास कर चुके हैं और उनको जो है अपने प्रखंड या फिर पंचायत कह लीजिए या फिर अपना वार्ड कह लीजिए, उसमें जो है जॉब करनी है। तो उनके लिए जो है पटना जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है ना, उनके द्वारा जो है एक बहुत ही अच्छी भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन भी शुरू कर दिए गए हैं। इसमें कमाल की बात यह है कि आप मैट्रिक पास है तो आवेदन कर सकते हैं और इसमें किसी प्रकार की कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको नहीं देना है और साथ ही साथ कोई एग्जाम आपका नहीं होगा, ये सीधी भर्ती आपका होने वाला है। तो सभी जानकारी इस वीडियो में हमने कवर करने की कोशिश किया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए, सबसे पहले पटना का जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है उसके ऑफिशियल पोर्टल पे आना होगा, जिसका लिंक हम नीचे उपलब्ध करवा देंगे, या फिर आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, इजीली सर्च करके भी आ सकते हैं, Patna D court dot G O V dot in. ठीक है, यहाँ पे आने के बाद जो है नोटिस का सेक्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है रिक्रूटमेंट का एक सेक्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जो भी इनका रिक्रूटमेंट का पेज है आपके सामने इस तरह से आ जाएगा, जिसमें जो भी भर्ती की जानकारी है यहाँ पे दी जाती रहती है। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे एक भर्ती निकाली गई है पारा लीगल वॉलेंटियर के पदों पे, जो कि पटना, सदर, दानापुर, बाढ़, मसौढ़ी और पालीगंज में आपका भर्ती होने वाला है। इसका जो आवेदन है आज से ही शुरू किए गए हैं, आप जो है दस पाँच तक जो है आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं। अब इन्होंने एक नोटिस यहाँ पे दिया हुआ है, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से नोटिस आएगा। इसमें देख सकते हैं कि बताया गया है कि आपका जो भर्ती होने वाला है पीएलबी के पदों पे होने वाला है। अब पीएलबी बेसिकली होते क्या है उसके रिगार्डिंग हम आगे बात करेंगे और ये क्या करते हैं उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि भर्ती जो है कहाँ कहाँ से निकाली गई है। देखिए, सबसे पहले आपका पटना में भर्ती है, फिर यहाँ पे पटना सिटी में, बाढ़ में, दानापुर में, मसौढ़ी में और पालीगंज में। मतलब कि पटना जो आपका जिला हो गया उसके साथ ही साथ जो भी अनुमंडल हैं इन सभी में जो है भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। अब यहाँ पे इसका जो आवेदन है एक पाँच से लेकर दस पाँच के बीच में आप कर पाएंगे। कैसे आवेदन करना है उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। देखिए, इससे पहले भी भर्ती निकाली गई थी, लेकिन बहुत सारे लोगों ने फॉर्म फिलअप नहीं किया, तो फिर यहाँ पे दोबारा जो है डेट निकाला गया है। तो अगर आपने पहली बार आवेदन कर लिया हुआ है तो दूसरी बार आपको आवेदन करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उन्हें आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, ये बात यहाँ पे इन्होंने बोला हुआ है। और फॉर्म आपको जो है सही ढंग से भरना है, कैसे भरना है उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे, नहीं तो आपका जो फॉर्म है ना अस्वीकृत कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि सबसे पहले अगर आप इन पदों पे भर्ती होना चाहते हैं, जैसे कि आप पीएलबी बनना चाहते हैं, तो आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए? आप किसी प्रकार के व्यक्ति हैं, जैसे कि महिला हैं, पुरुष हैं या फिर अन्य हैं, जो कि पटना या फिर इसके अनुमंडल के अंतर्गत काम करना चाहते हैं और वो उसी क्षेत्र के अंतर्गत आप आते हैं, तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अब इसमें मान लीजिए कोई शिक्षक हो सकता है जो कि रिटायर हो सक हो, हो सकता है, कोई सरकारी कर्मचारी है जो कि रिटायर हो सकता है, तो ये सारे जो व्यक्ति हैं ना आवेदन करेंगे। साथ ही साथ आप एक पढ़ने वाले छात्र हैं या फिर कोई शिक्षक हैं या फिर कोई आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है या फिर कोई डॉक्टर है, छात्र हैं या फिर किसी प्रकार का आप काम करने वाले व्यक्ति होते हैं जो कि जिला स्तर पे हमेशा आपका काम आना जाना रहता है, आप जो है सामाजिक कार्यकर्ता हैं, ज़्यादा समाज से जुड़े रहते हैं, समाज के उत्थान के लिए काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, आपके लिए बेनिफिट रहेगा। लेकिन आप वैसे व्यक्ति हैं जो कि केवल चाहते हैं कि हमें जॉब मिल जाए जिससे हमारा रोजी रोटी चले, तो आप इसमें आवेदन मत करिएगा, आपको कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा आपको सैलरी नहीं मिलती है। सैलरी के रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे, लेकिन बेनिफिट उनके लिए रहेगा जो कि समाज से जुड़े काम करते हैं, कोई नेता प्रकार के टाइप के लोग होते हैं जो कि हमेशा जिला में आते जाते रहते हैं, अपना काम करते हैं, साथ में ये भी काम करेंगे समाज के लिए, ठीक है, तो उनके लिए बेहतर रहेगा। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका कार्य क्या होता है। कार्य वही रहेगा कि आपको जो है प्रखंड पंचायत के अंतर्गत ही काम करना होगा और जो भी आपके एरिया के लोग होंगे उनके उत्थान के लिए आपको काम करना होगा। जैसे कि मान लीजिए किसी प्रकार की कोर्ट कचहरी का काम है, उसमें हेल्प आपको करना होगा, ठीक है। जो भी निचले तबके के लोग होते हैं उनको किसी प्रकार की सहायता है तो आपको सहायता करना होगा। तो एक छोटा सा बेसिक काम होता है जो कि सामाजिक तौर पे आपको करनी होती है, समाज सेवा के लिए करनी होती है। बाकी हम पदों की संख्या की बात करें तो केवल पटना में जो है सौ से अधिक पदों पे, मतलब कि अधिकतम सौ पदों पे आपका भर्ती होगी, और बाकी पटना सिटी, दानापुर, बाढ़, मसौढ़ी और पालीगंज में अधिकतम जो है पाँच पचास पदों पे भर्ती होगी। तो टोटल जो है डेढ़ सौ पदों पे आपका भर्ती होने वाला है। बाकी यहाँ पे उम्र सीमा की हम बात करें तो अगर आप यहाँ पे 18 वर्ष से ऊपर हो चुके हैं तो फॉर्म भर सकते हैं, 18 वर्ष से कम आपका उम्र है तो आप यहाँ पे फॉर्म को नहीं भरेंगे। क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो अगर आप मैट्रिक पास हैं तो यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, या फिर उसके समकक्ष आपने कोई भी योग्यता रखा हुआ है तो फॉर्म को भरेंगे। अब यहाँ पे देखिए, हम इसलिए माना कर रहे थे कि आप प्रॉपर एक जॉब के तलाश में हैं और अपने जॉब से मान लीजिए चाहते हैं कि हम कमाकर अपने मतलब घर वालों की हम देख रेख करें, तो ये आपके लिए जॉब नहीं है। क्योंकि इसमें होता क्या है कि महीने में चार से पाँच दिन दस दिन ही आपको काम करवाया जाता है और पर, पर डे का जो है पाँच सौ रुपये आपको दिया जाएगा। जिस दिन आप काम करेंगे, जिस दिन कार्यालय से आपको बुलावा आएगा या फिर उत्थान के लिए काम करेंगे तो उन दिन जो है पाँच सौ रुपये आपको मिलेगा। तो इस तरह से दस दिन, पाँच दिन, बीस दिन, जितना दिन काम करेंगे उससे आप पाँच सौ से मल्टीप्लाई करेंगे, वही आपको सैलरी देखने को मिलेगा। मान लीजिए आपने बीस दिन काम किया, ठीक है, तो आपका दस हज़ार हो गया।
इस तरह से आपने दस दिन काम किया तो आपका पाँच हज़ार हो गया। तो इस तरह से ही आपको पैसे मिलेंगे। बाकी यहाँ पे इच्छुक हैं, आवेदन करना चाहते हैं, कर सकते हैं भाई, कोई भी दिक्कत नहीं है, देख लीजिएगा, आपको अच्छा लगता है तो आप कर सकते हैं। बाकी आवेदन कैसे करना है तो इनका एक फॉर्म है, इस फॉर्म को आपको सबसे पहले भरना है। तो यहाँ पे अपना नाम लिखना है हिंदी में, अंग्रेजी में, यहाँ पे एक फ़ोटो चिपकानी है, यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है। फिर यहाँ पे पति या फिर पिता का नाम लिखेंगे, अपना जो भी अस्थायी पता है जैसे कि पंचायत, वार्ड, अनुमंडल सहित आपको बतानी है, वर्तमान पता यहाँ पे जो भी आपको योग्यता है यानी कि मैट्रिक पास है तो भर देंगे, या फिर उससे भी ज़्यादा आपका क्वालिफिकेशन उस जानकारी बताएंगे। अन्य कोई योग्यता है तो बता सकते हैं, आपके पास कोई अनुभव है तो भी बता सकते हैं। लिंग बताएंगे, जन्म तिथि, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी लिखेंगे, आप किस कैटेगरी से हैं वो बताएंगे। फिर यहाँ पे आपके पास किसी आपराधिक मामले के आरोपी आप रह चुके हैं तो बता सकते हैं, नहीं तो नहीं पर टिक करेंगे। फिर यहाँ पे किस प्रखंड और पंचायत के अंतर्गत आप काम करना चाहते हैं या फिर वार्ड के अंतर्गत काम करना चाहते हैं, उसको आप यहाँ पे लिखेंगे कि हाँ ये प्रखंड, ये पंचायत और इस वार्ड के अंतर्गत हम काम करना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्थान, तिथि बताएंगे, फिर यहाँ पे अपना सिग्नेचर करेंगे और इसको आपको हाथों हाथ या फिर आप पोस्ट ऑफिस से इनके पते पे भेजेंगे। देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने पता दिया हुआ है कि सचिव जिला विधिक सेवा प्राधिकार, व्यवहार न्यायालय, पटना, पिन कोड इतना पे आपको भेज देना है, या फिर हाथों हाथ जाकर आप दस पाँच दो हज़ार चौबीस से पहले जमा कर सकते हैं। अब इसके बाद होगा क्या कि आपका जो है एक छोटा मोटा पर्सनालिटी टेस्ट होगा, इनकी इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा, उसके बाद आप इन पदों पे काम कर पाएंगे। तो मैंने जो है सभी जानकारी को बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश किया हुआ है। अगर आप इच्छुक हैं, योग्य हैं तो आवेदन कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने आपको क्लियर करके बता दिया कि अगर आप भी पीएलवी के पदों पे भर्ती होना चाहते हैं, आप मैट्रिक पास हैं, इच्छुक हैं, योग्य हैं तो आवेदन कर सकते हैं। हालांकि उतना बढ़िया जॉब होता नहीं है, लेकिन हाँ आपको पंचायत, प्रखंड और जो भी आपका वार्ड होता है वो स्तर पे काम करना है। दसवीं पास हैं, छोटा बहुत आ, मतलब कमाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो मैंने जो है सभी जानकारी आपको ऑलमोस्ट बता दिया हुआ है। फिर भी आपका मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।